डियर स्टूडेंट्स, आज के हमारे इस वीडियो में मैं आपको क्लास एट्थ एक्सरसाइज 15 ए को कंप्लीट करवाऊंगा। ये जो हमारा चैप्टर है उसका नाम है एरिया ऑफ पॉलीगन। तो हमें जो है बेसिकली एरिया के बारे में स्टडी करना है। तो जो जो हमारे फॉर्मूले होंगे वो मैं आपको बताऊंगा, वो आपने नोट करने हैं अच्छे से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, find the area of following rectangle and write correct units. अब Rectangle जो होता है वो क्या होता है? Rectangle शेप जो होती है हमारी वो इस तरह से होती है, आमने सामने वाली साइडें बराबर होती हैं, ये साइड इसके बराबर है और ये इसके बराबर है। इसको हम लेंथ कहते हैं, इसको हम ब्रेड्थ कहते हैं, ठीक है, लेंथ और ब्रेड्थ। इसका जो एरिया होगा उसका फॉर्मूला आपने नोट कर लेना है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ, ठीक है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ। अब जो हमारा क्वेश्चन है उसमें हमें लेंथ भी गिवन है, ब्रेड्थ भी गिवन है, तो हमें क्या करना है, area is equal to length into breadth. तो लेंथ है 36 मीटर, ब्रेड्थ है 24 मीटर, तो मल्टीप्लाई करेंगे आ जाएगा 864 मीटर स्क्वायर, ठीक है। एरिया हमेशा स्क्वायर में होता है तो मीटर स्क्वायर में हम इसका आंसर दे देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है लेंथ इंटू ब्रेड्थ ही हमें करना है, तो लेंथ है 15, ब्रेड्थ है 15, विड्थ और ब्रेड्थ एक ही बात होती है तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपने। तो 15 इंटू 15 225 मीटर स्क्वायर, ये हमारा आंसर है। फिर नेक्स्ट वाले में लेंथ इंटू ब्रेड्थ करेंगे तो 8 इंटू 5, तो ये आ जाएगा 40 मिलीमीटर स्क्वायर, ठीक है। पिछले क्वेश्चन में भी मैंने मीटर स्क्वायर लिख दिया, उसमें सेंटीमीटर स्क्वायर आपने लिखना है, ध्यान देनी है बात ये। फिर आता है हमारा square, find the area of square whose sides are given follow. अब स्क्वायर क्या होता है? स्क्वायर होता है जिसकी चारों साइडें बराबर होती हैं, उसको हम बोलते हैं स्क्वायर। अब चारों साइडें बराबर होती हैं तो इसीलिए इसकी एक ही साइड हमें क्वेश्चन में गिवन होती है, दूसरी भी सेम हो जाएगी। अगर ये 30 है तो ये भी 30 है। बस Rectangle का था लेंथ इंटू ब्रेड्थ, इसमें है साइड इंटू साइड। अब कुछ क्वेश्चन आपके ऐसे आएंगे जिसमें ये डायगोनल की लेंथ गिवन होगी कि अगर स्क्वायर का डायगोनल इतने सेंटीमीटर है तो उसका एरिया बता दो। तो डायगोनल के लिए अलग से फॉर्मूला आता है one by two D square, diagonal square, ठीक है, one by two diagonal square. इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं one by two D into D, ठीक है। स्क्वायर का मतलब होता है दो बार मल्टीप्लाई। तो ये फॉर्मूले आपने नोट कर लिए होंगे। अब जो है हमारा first area of square, side दे रखी है तो हम लिखेंगे area is equal to side multiply side, तो थर्टी इंटू थर्टी, तो ये हो जाएगा 900 मीटर स्क्वायर। ऐसे ही नेक्स्ट वाले में एटी इंटू एटी, एट्टी इंटू एटी, तो ये हो जाएगा sixty four hundred metre square. फिर नेक्स्ट है नाइन इंटू नाइन, तो ये हो जाएगा एटी वन मीटर स्क्वायर, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है थर्ड क्वेश्चन। थर्ड में the area of rectangle is five twelve square metre. अब एरिया हमें गिवन है और लेंथ गिवन है, तो विड्थ हमें बतानी है। तो हम यहाँ लिखेंगे पहले area is equal to five one two metre square. जब भी लेंथ या ब्रेड्थ निकालनी हो तो एरिया जिस तरफ लिखा हुआ है उस तरफ आपने फॉर्मूला लिखा है, length into breadth is equal to five one two. अब लेंथ हमें गिवन है तो लेंथ की value thirty two into breadth is equal to five one two. अब ब्रेड्थ के साथ ये मल्टीप्लाई में दूसरी तरफ जाएगा तो डिवाइड में, तो बी इज इक्वल टू आ जाएगा five one two divide by thirty two. अब हमें इसको कर देना है कैंसिल, तो आप फोर की टेबल में भी कर सकते हो पहले, फोर एट जा थर्टी टू, फोर की टेबल में इसको करते हैं फोर वन जा फोर, यहाँ से इलेवन हो जाएगा, फोर टू जा eight, three thirty two, four eight जा थर्टी टू। अब एट की टेबल में कैंसिल करेंगे, एट वन जा एट, फोर एट सिक्स जा फोर्टी एट, तो आंसर आ गया हमारा सिक्सटीन मीटर, ठीक है। इस तरह से आपको करना है। नेक्स्ट है the area of a rectangular field. एक रेक्टेंगुलर फील्ड का एरिया जो है गिवन है, अब की बार हमें विड्थ गिवन है, तो क्वेश्चन का तरीका सेम रहेगा, area is equal to thirty six hundred metre square. तो अब हम क्या करेंगे, जो हमारा formula length into breadth is equal to thirty six hundred. अब लेंथ जो है वो है हमें फाइंड करनी, ब्रेड्थ हमें विड्थ और ब्रेड्थ एक ही बात होती है, तो ये है forty five is equal to thirty six hundred. अब फोर्टी फाइव इधर मल्टीप्लाई में दूसरी तरफ जाएगा तो डिवाइड में, तो इसको हम डिवाइड में लेके जाएंगे, ये आ जाएगा L is equal to thirty six hundred divide by forty five. इसको हमें कैंसिल करना है, तो आप जो है पहले फाइव की टेबल पे कर सकते हैं, नाइन की टेबल पे भी कर सकते हैं। तो क-, कैंसिल करते हैं इसको, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स और double zero as it is. फिर हम इसको कैंसिल करते हैं, फाइव की टेबल में फाइव एट जा फोर्टी जीरो, तो आंसर आ गया एटी मीटर, ठीक है। इस तरह से आपको करना है, एटी सिक्स लग रहा है, ये एटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ, इसमें है the area of a square piece of land. एक स्क्वायर का एरिया दे रखा है तो इसकी साइड बतानी है कितने मीटर की होगी। अब स्क्वायर जो होता है उसकी सारी साइडें ही बराबर होती हैं, तो इसका हमें एरिया दे रखा है तो हम यहाँ पर लिखेंगे area is equal to one, sorry one two two five metre square. इसके बाद एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, साइड मल्टीप्लाई साइड, या फिर जिसको हम बोल सकते हैं साइड स्क्वायर। ठीक है, side square is equal to one two two five. अब स्क्वायर दूसरी तरफ जाके हो जाता है स्क्वायर रूट, तो स्क्वायर रूट के लिए आपको इसकी कर देनी है फैक्टराइजेशन। क्या कर देनी है, फैक्टराइजेशन। तो यहाँ पे हम करते हैं इसकी फैक्टराइजेशन वन टू टू फाइव। तो पहले फाइव के टेबल पे कैंसिल करो इसको, फाइव टू जा टेन, टू बच गया ट्वेंटी टू, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फिर टू बच गया फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। फिर से फाइव की टेबल पे कैंसिल करो, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव। फिर हम सेवन पे करेंगे, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन पे वन। अब देखो जो पेयर आए हैं तो इसके जो फैक्टर हैं उसको हम स्क्वायर रूट के अंदर लिखते हैं, five into five into seven into seven. अब स्क्वायर रूट के अंदर जो है दो दो पेयर है, तो पेयर के नाम का एक ही हमें बाहर लेना है। इन दोनों फाइव में से एक फाइव आ जाएगा, सेवन में से सेवन आ जाएगा, तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव जो है मीटर हमारा फाइनल आंसर आएगा। फिर आता है सिक्स्थ क्वेश्चन, इसमें है the length and breadth of a rectangular field are in ratio. जब भी रेशो में दे रखी हो तो आपने उसके साथ एक्स लगा के उसको लेट करना है। जैसे यहाँ पे लिखेंगे लेट लेंथ, पूरा लिखना है, मैं एल से लिख रहा हूँ, आपने पूरा लिखना है लेंथ थ्री एक्स, ब्रेड्थ को बी लिख रहा हूँ, लेट ब्रेड्थ फोर एक्स। अब इसका एरिया दे रखा है तो एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, length into breadth is equal to six nine one two. अब लेंथ हमने कितनी मान रखी है, three x, three x into four x is equal to six nine one two. तो अब जो है थ्री की फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा ट्वेल्व, और एक्स की एक्स से एक्स स्क्वायर, तो ये आ जाएगा सिक्स नाइन वन टू। अब ट्वेल्व इधर मल्टीप्लाई में है, इधर जाएगा तो डिवाइड में, तो इसको हम दूसरी तरफ लेके जाते हैं तो ये आ जाएगा कुछ इस तरह से, यहाँ से ये हट जाएगा और इसको हम लेके जाएंगे डिवाइड में। अब इसको करते हैं हम कैंसिल, तो कैंसिल करेंगे ट्वेल्व की टेबल पे भी हो जाएगा वैसे तो, लेकिन आपने पहले इसको करना है फोर पे भी कैंसिल कर सकते हैं हम और थ्री पे भी कर सकते हैं। ठीक है, तो फोर पे करते हैं, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर वन जा फोर, सिक्स है तो टू बच जाएगा ट्वेंटी नाइन, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, फोर टू जा एट, थ्री थर्टी टू, फोर एट जा थर्टी टू। अब थ्री पे करते हैं, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, टू थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री सिक्स जा एटीन, तो फाइव सेवेंटी सिक्स आ गया एक्स स्क्वायर की वैल्यू। तो एक्स कितना आ जाएगा, x is equal to square, square root five seventy six. अब यहाँ तक आपने नोट कर लेना है। अब मैं इसको रब करने जा रहा हूँ, तो हम इसका स्क्वायर रूट फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आ गया एक्स की value square root five seventy six. तो फिर से हम इसको फैक्टराइज करेंगे, तो यहाँ पे फैक्टराइज करते हैं फाइव सेवेंटी सिक्स, टू की टेबल पे कैंसिल हो जाएगा, टू वन जा टू, नहीं टू टू जा फोर होएगा, सॉरी टू टू जा फोर, वन बच जाएगा सेवनटीन, टू एट जा सिक्सटीन, टू एट जा सिक्सटीन, फिर टू पे करते हैं, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, टू फोर जा एट, फिर टू पे टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर, फिर से टू पे टू थर्टी सिक्स, फिर से टू पे टू एटीन, फिर से टू पे टू नाइन, अब थ्री पे थ्री थ्री और फिर थ्री पे वन आ जाएगा। अब इसमें से आप पेयर ले लें, एक पेयर ये बनेगा, एक ये बनेगा, एक ये और एक ये, तो इन सब में से एक एक ले लेना है आपने। तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी टू इंटू, यहाँ से एक टू आ गया, एक टू यहाँ से, फिर एक टू यहाँ से आ जाएगा और एक लास्ट थ्री आ जाएगा यहाँ से। तो इनके मल्टीप्लाई करते हैं, टू टू जा फोर, टू जा एट, थ्री जा ट्वेंटी फोर, तो एक्स की वैल्यू ट्वेंटी फोर है। अब लेंथ कितनी लेट की थी हमने, थ्री एक्स, तो ये आ जाएगा थ्री इंटू ट्वेंटी फोर, ये हो जाएगा सेवेंटी टू। और ब्रेड्थ हमने कितनी लेट की थी, फोर इंटू एक्स, एक्स की वैल्यू ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर की फोर से करेंगे चौबीस चौके छियानवे, तो हमारा आंसर आ गया seventy two metre centimetre and ninety six centimetre, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सेवन, इसको मैंने आपके लिए सॉल्व कर रखा है। तो इसमें क्वेश्चन में है क्या, a floor, uh, ten metre long and seven metre broad, दस मीटर लंबा और सात मीटर चौड़ा। तो हमने एक Rectangle बनाया जिसकी लेंथ टेन मीटर और ब्रेड्थ सेवन मीटर है। तो क्या किया गया, broad is to be paved with square tiles, उसके ऊपर स्क्वायर टाइल जो है लगानी है फर्श के ऊपर। Find the number of tile required, तो कितनी टाइल उसमें चाहिए होंगी वो हमें बताना है। तो वो कैसे बताएंगे, जब भी ऐसा सम आए तो आपने क्या करना है, जो जिस एरिया पे लगवानी है, बड़ा एरिया जो है उसको छोटे एरिया से डिवाइड कर देना है, तो वो नंबर ऑफ टाइल हमें पता चल जाएंगे। तो हमने सबसे पहले लिखा length of floor ten metre, breadth, अ, जो है फ्लोर की वो सेवन मीटर है, तो एरिया कितना हो जाएगा, length into breadth seventy metre square, ठीक है। ऐसे ही स्क्वायर जो है टाइल जो है उसकी साइड हमें जीरो पॉइंट फाइव गिवन है, तो हमने जीरो पॉइंट फाइव का पॉइंट खोल दिया तो फाइव बाई टेन, फिर कैंसिल किया फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, तो वन बाई टू आ गया। अब एरिया जो होगा वो होगा साइड इंटू साइड, तो one by two into one by two ये हो गया वन बाई फोर। अब वन बाई फोर होने के बाद नंबर ऑफ टाइल्स जो है वो कैसे आएंगी, area of floor divide by area of tile. Area of floor है सेवेंटी, तो ये होना चाहिए था Seventy divide by one by four. अब आपको ध्यान रखना है डिवाइड के नीचे डिवाइड हो तो ये चला जाता है ऊपर। तो क्या हुआ, सेवेंटी डिवाइड बाय वन और वन के बाय में जो फोर था वो हम लेके <coughs> माफ़ कीजिए लेके गए ऊपर, तो ये आ गया seventy into four two eighty tiles. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्थ। एट्थ में है the length and breadth sorry length breadth height of a hall five six seven metre जो है length five breadth six height seven. ये आपने इस तरह से डायग्राम जरूर बनाने हैं इन क्वेश्चंस के, डायग्राम से जो है आसान हो जाता है। The hall has one door of area. अब इसका डोर जो है ये हमें गिवन है, फर्स्ट होती है लेंथ, सेकंड ब्रेड्थ। तो लेंथ ब्रेड्थ भी हमने इसके ऊपर नोट कर दी है। Find the cost of painting walls, सिर्फ वॉल्स को, दीवारों को पेंट करना है, छत और फर्श को जो नीचे फर्श है उसको पेंट नहीं करना है। At the rate of ninety rupees per square metre. अब सबसे पहले तो हमें चारों दीवारों का एरिया पता होना चाहिए। तो एरिया चार दीवारों का कैसे निकालते हैं? ये जो कमरा होता है वो क्यूबॉइड शेप में होता है। किसमें होता है? क्यूबॉइड। क्यूबॉइड का एरिया आपने याद रखना है वो होता है two into L B plus B H plus H L, ये होता है एरिया। ठीक है, अब इसमें जो है टू का मतलब है ये सभी के सभी दो दो बार हैं, तो आपने याद रखना है अगर हमें चार दीवारों का निकालना है तो छत और फर्श को इसमें से हटा देना है। अब छत में कौन सी डायमेंशन आती है? ये है लेंथ, ये है ब्रेड्थ। एल और बी आती हैं छत में और सेम एल और बी जो आती हैं वो आती हैं फर्श में। ठीक है, तो एल बी जो इसमें से है two into L B plus B H plus H L, इनमें से एल बी वाले ऑप्शन को हमें हटा देना है, तो ये जो बच जाएंगी ये बच जाएगा दीवारों का एरिया। ठीक है, बी एच और एच एल। तो यही हमने यहाँ पे यूज़ किया है एरिया ऑफ वॉल के लिए two into B H plus H L. ठीक है, अब दीवारों को तो पेंट करना है, दीवारों में एक दीवार के अंदर जो डोर है उसको तो छोड़ना पड़ेगा, तो हम क्या करेंगे चारों दीवारों का एरिया निकालेंगे, उसमें से इसका एरिया, इसकी लेंथ और ब्रेड्थ जो है उसको माइनस कर देंगे। तो हमने लेंथ ऑफ रूम लिखा, ब्रेड्थ लिखा, हाइट लिखा, और लेंथ ऑफ डोर जो है वो कितनी है, वन मीटर और जीरो पॉइंट फाइव मीटर। तो area of wall to be painted, दीवारों का वो एरिया जिस पे पेंट करना है वो कैसे निकलेगा, area of wall minus area of door. Wall में से डोर का एरिया माइनस कर देंगे तो ये हो जाएगा two into B H plus H L minus L B. ठीक है, तो उसके बाद टू इंटू बी की वैल्यू, ब्रेड्थ जो है कमरे की, ये जो है रूम के लिए है, ये डोर के लिए है, तो रूम की जो ब्रेड्थ है वो है सिक्स और हाइट जो है वो है सेवन। तो ये हमने यहाँ पे वैल्यूज़ को पुट किया, सेवन इंटू फाइव कैसे, लेंथ और हाइट। ठीक है, फिर डोर की जो है one into zero point five है, फिर हमने इसको सॉल्व किया सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। उसके बाद जीरो पॉइंट फाइव की वन से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो पॉइंट फाइव ही आएगा। उसके बाद जो है हमने यहाँ पे सॉल्व किया 77 और मल्टीप्लाई किया तो 154। इसमें से 0.5 माइनस कैसे होगा, तो वो आपने याद रखना है। 154 में पॉइंट नहीं है तो पॉइंट लगा के आपने ज़ीरो लगानी है और इसमें से 0.5 इस तरह से माइनस करना है। ध्यान देने की बात है, यहाँ पे बहुत से बच्चे गलती कर देते हैं। तो ये आ जाएगा, यहाँ से कैरी 5, यहाँ 3 बच जाएगा, 3 5 1, तो 153.5 मीटर स्क्वायर। ये एरिया जो है हमें पेंट करना है दीवारों का। तो cost of painting 1 metre square, एक मीटर स्क्वायर को पेंट करने का खर्चा है 90 रुपीज़। तो कॉस्ट ऑफ पेंटिंग जो हमने एरिया निकाला इसको पेंट करने का कितना आ जाएगा, 90 इंटू one fifty three point five था, तो पॉइंट हटा दिया हमने, नीचे 10, 0 से 0 कैंसिल हो जाएगा, 9 के इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आ जाएगा हमारा 13,815 रुपीज़। ठीक है, फिर नेक्स्ट है नाइन्थ, इसमें है find the area of square, find the area of square whose diagonal are the of the following length. अभी मैंने स्टार्टिंग में ही आपको फॉर्मूला बताया था कि अगर स्क्वायर जो है उसका हमें डायगोनल गिवन है तो हम उसका एरिया कैसे निकालें, तो उसका फॉर्मूला था one by two D square. D square का मतलब क्या होता है, डी इंटू डी। तो डायगोनल दो बार मल्टीप्लाई में आपने लिख देना है। तो ये कैसे होगा, सबसे पहले आप देखेंगे area is equal to one by two D square, D one multiply D two भी बोल सकते हैं इसको। तो ये आ जाएगा one by two into twelve into twelve, तो टू, टू की टेबल में कैंसिल करेंगे, टू सिक्स जा ट्वेल्व, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू सेंटीमीटर स्क्वायर जो है इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट वाले में same one by two D square है तो two point five twenty five by ten हो जाएगा, two point five twenty five by ten. अब ये कैंसिल तो हो नहीं रहा है तो इसकी मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और नोट करने की है कि इसका एरिया हमें सेंटीमीटर स्क्वायर में देना है। ठीक है, फर्स्ट वाला तो सेंटीमीटर में ऑलरेडी था, लेकिन इसमें ये मीटर में है तो पहले इसको हमें सेंटीमीटर में भी चेंज करना है। तो आपको याद रखना है 1 मीटर जो है यहाँ पे हिंट दे रखा है, 1 मीटर 100 सेंटीमीटर के बराबर होता है, तो 2.5 कितने के बराबर हो जाएगा, तो हम यहाँ पे लिखेंगे 2.5 का पॉइंट हटा देंगे नीचे 10 और मल्टीप्लाई करेंगे 100 से। 100 से क्यों मल्टीप्लाई किया, मीटर के सेंटीमीटर बनाने के लिए, तो 0 से 0 हो जाएगा कैंसिल, तो ये हो जाएगा 250 सेंटीमीटर। ठीक है, तो इसकी जगह हमें क्या लेना है, 250 सेंटीमीटर। तो फॉर्मूला है हमारा one by two D into D, two fifty into two fifty. तो ये 2 पे कैंसिल करते हैं इसको, टू वन जा टू, वन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। वन ट्वेंटी फाइव की मल्टीप्लाई 250 से आपने कर देनी है, तो ये आ जाएगा three one Two five zero centimetre square. फिर नेक्स्ट है डेसीमीटर हमें दे रखा है, तो एक डेसीमीटर में टेन सेंटीमीटर होते हैं, तो इसको हम चेंज करने के लिए क्या करेंगे, इसका पॉइंट हटाते हैं, तो ये आ जाएगा एटीन बाई हंड्रेड। अब मल्टीप्लाई में है टेन, मल्टीप्लाई में टेन क्यों करेंगे, क्योंकि एक डेसीमीटर में सिर्फ दस ही सेंटीमीटर होते हैं, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, इसको हम एज इट इज़ रखेंगे एटीन बाई टेन। तो फॉर्मूला हमारा है one by two D into D, तो eighteen by ten into eighteen by ten, two की टेबल में कैंसिल करते हैं नाइन, अब एटीन की नाइन से मल्टीप्लाई कर देनी है तो वन सिक्सटी टू और नीचे दो जीरो हैं तो पॉइंट लगा देंगे, तो वन पॉइंट सिक्स टू जो है सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे टेंथ, इसमें है find the area of the square whose side is six point five centimetre. तो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, एरिया हमें निकालना है, साइड हमें स्क्वायर की गिवन है, ठीक है। तो एरिया निकालने के लिए क्या फॉर्मूला है, area is equal to side into side. तो हम क्या करेंगे, साइड है हमारी 6.5, तो हम इसको पॉइंट को हटा देंगे 65 by ten into sixty five by ten. Sixty five की 65 से करेंगे मल्टीप्लाई, तो ये आ जाएगा फोर टू टू फाइव और दो जीरो है नीचे तो वन टू, तो यहाँ पर जो है हमारा पॉइंट आएगा, ठीक है। तो ये आंसर आ जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर में। फिर नेक्स्ट आता है eleventh question, the area of square field is nine zero two five square metre. तो एरिया हमें गिवन है, साइड हमें निकालनी है, तो फिर से हमारा स्क्वायर है, तो स्क्वायर के एरिया का फॉर्मूला होता है साइड इंटू साइड या फिर साइड स्क्वायर, ठीक है। जब साइड निकालनी हो तो साइड स्क्वायर का आपने यूज करना है, स्क्वायर दूसरी तरफ जाके स्क्वायर रूट हो जाता है, तो ये आ जाएगा side square is equal to nine zero two five, तो साइड इज इक्वल टू आ जाएगा नाइन जीरो टू फाइव और इसका स्क्वायर रूट, ठीक है। अब स्क्वायर रूट निकालने के लिए मैंने आपको फैक्टराइजेशन वाला तरीका बता रखा है, तो हम यहाँ पर इसकी फैक्टराइजेशन करते हैं नाइन जीरो टू फाइव की। तो फाइव की टेबल में कैंसिल करेंगे, फाइव वन जा फाइव फोर फोर्टी, फाइव एट जा फोर्टी एंड फाइव, अ, यहाँ पे ये नहीं जाएगा तो ना जाने की जीरो और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। फिर से फाइव पे कैंसिल करेंगे, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री बचेगा थर्टी, फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव वन जा फाइव। अब कितने पे कैंसिल होगा ये, सेवनटीन पे करके देखें, नहीं, ये हो जाएगा थ्री वन सिक्स, नाइनटीन पे करके देखते हैं, नाइन नाइन जा एटी वन होता है, तो नाइनटीन की नाइनटीन से <coughs> नाइनटीन वन जा नाइन, नाइन नाइन जा एटी वन, एट नाइन वन जा नाइन और एट सेवनटीन, फिर आ जाएगा नाइन वन, तो ये बन जाएगा हमारा वन नौ सात सोलह, हाँ पूरा पूरा आ रहा है देखो। तो नाइनटीन की टेबल में इसको कैंसिल करते हैं, नाइनटीन वन जा नाइनटीन और नाइन, तो फिर ये नाइनटीन की टेबल में आएगा, तो एक पेयर ये बन गया, एक पेयर हमारा ये बन गया, तो ये आ जाएगा five into nineteen, nineteen five जा नाइन्टी फाइव, ये हमारा आंसर आ जाएगा मीटर्स में, ठीक है। नेक्स्ट है ट्वेल्थ और थर्टीन, इसमें है the length and breadth of a hall is 12.5 metre and 8 metre. If the room is to be carpeted with what is the area of carpet required. अब करना क्या है, एक Rectangle है, इसकी लेंथ और ब्रेड्थ हमें गिवन है, ठीक है, इसके बीच में कारपेट बिछानी है, तो कारपेट उतनी ही बिछेगी जितना इसका एरिया होगा। तो बेसिकली हमें करना क्या है, इसका हमें एरिया फाइंड आउट करना है। तो एरिया जो Rectangle का एरिया होता है वो क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ। तो हम यहाँ पे लिखेंगे area is equal to length into breadth. अब लेंथ है 12.5, तो इसका पॉइंट हटा देंगे, नीचे 10 इंटू एट, टू की टेबल कैंसिल करें, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, फाइव की टेबल पे ट्वेंटी फाइव, तो आंसर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड मीटर स्क्वायर। नेक्स्ट है thirteenth question, the area of rectangular field, area दे रखा है, वन साइड गिवन है, तो what is the perimeter of, <coughs> यहाँ पे ध्यान देने की बात है, पेरीमीटर डायरेक्ट हमसे पूछ रखा है, तो Rectangle के पेरीमीटर का फॉर्मूला होता है two into length plus breadth, ठीक है। अब लेंथ और ब्रेड्थ दोनों चाहिए पेरीमीटर निकालने के लिए। लेंथ हमारे पास है, या फिर एक साइड कोई भी आप ले सकते हो इसको, एक साइड है लेंथ तो दूसरी साइड हमें निकालनी ही पड़ेगी, तो उसको निकालने के लिए हम एरिया का यूज़ करेंगे। यहाँ पे हम लिखेंगे एरिया क्या होता है, length into breadth is equal to eight three six metre square. अब एक साइड गिवन है तो उसको हम लेंथ लेट कर लेते हैं, तो twenty two into B is equal to eight thirty six. अब ट्वेंटी टू इधर मल्टीप्लाई में इधर जाएगा तो डिवाइड में, तो हम इसको डिवाइड में लेके जाते हैं, B is equal to eight thirty six divide by twenty two. इसको हम करते हैं कैंसिल। अब इलेवन की टेबल पे हो जाएगा, पहले टू पे करते हैं इलेवन, इसको टू पे करते हैं, टू फोर जा एट, टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन। इलेवन पे करेंगे तो इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, थर्टी थ्री और एट एटी एट, इलेवन एट जा एटी एट, तो थर्टी एट आ गया ब्रेड्थ। अब हमें दोनों साइड्स पता चल चुकी हैं, लेंथ जो है ट्वेंटी टू, ब्रेड्थ जो है थर्टी एट, तो इसका यूज़ करके हम पेरीमीटर निकालते हैं। L is equal to twenty two और बी हमने निकाल लिया थर्टी एट। अब इसका यूज़ करके हम पेरीमीटर निकालेंगे तो पेरीमीटर आ जाएगा हमारा two into L plus B, तो ये होगा two into L twenty two plus thirty eight, तो इसको प्लस करते हैं तो ये आ जाएगा two into two plus eight ten, four plus two six, ठीक है, तो टोटल इनका हो गया सिक्सटी, सो सिक्सटी टू जा वन ट्वेंटी मीटर जो है इसका पेरीमीटर होगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है fourteenth, the base of parallelogram is three point six centimetre, height is two centimetre, what is area. अब parallelogram शेप जो होती है वो होती है इस तरह से, इसका एरिया कैसे निकालते हैं, जैसे Rectangle का होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ, तो हमें इसमें क्या ध्यान देना है, लेंथ जो है वो क्या है, ब्रेड्थ जो है वो क्या है। इस, <coughs> इसमें हम लेंथ और ब्रेड्थ नहीं कहेंगे, इसमें हम बोलेंगे बेस और हाइट, ठीक है, बेस और हाइट। इसमें जो है ये बेस है तो इसकी हाइट ये वाली होगी, अगर इस साइड को बेस लेंगे तो इसके ऊपर जो बनेगी वो इसकी हाइट होगी। हाइट का बेसिकली मीनिंग है क्या, हाइट का मीनिंग है दोनों पैरेलल लाइन के बीच का गैप, ठीक है। अब इसको बेस लिया है तो इसके सामने वाली पैरेलल लाइन ये है, तो इनके बीच के गैप को बोलेंगे हाइट, ठीक है। अगर इसको बेस लिया है तो इन दोनों के बीच के डिस्टेंस को बोलेंगे क्या, हाइट। अब यहाँ पर हमारा जो फॉर्मूला रहेगा वो रहेगा बेस इंटू हाइट, ठीक है, बेस इंटू हाइट। बेस भी गिवन है, हाइट भी गिवन है, तो हमारा एरिया क्या हो जाएगा, area is equal to base into height, तो बेस है थ्री पॉइंट सिक्स तो थर्टी सिक्स बाई टेन कर देंगे और हाइट है टू, ठीक है। आप कैंसिल करने का फायदा नहीं है क्योंकि फाइव आ जाएगा, फाइव आगे कैंसिल नहीं होगा। थर्टी सिक्स की टू से मल्टीप्लाई करते हैं सेवेंटी टू और टेन है तो यहाँ पे हम पॉइंट लगा देंगे और ये आ जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा फिफ्टींथ। फिफ्टींथ में है from the following data find the unknown. अब जहां पे क्वेश्चन मार्क है वो हमें निकालना है। Parallelogram का क्वेश्चन है ये, parallelogram का बेस हाइट एरिया। फर्स्ट में तो बेस और हाइट गिवन है, एरिया निकालना है, तो हम यहाँ लिखेंगे area is equal to base into height. Base है थर्टी फाइव, हाइट है ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा थर्टी फाइव टू जो seventy seven hundred metre square. First वाले का आंसर आ जाएगा सेवन हंड्रेड मीटर स्क्वायर। बी वाले में एरिया गिवन है, बेस गिवन है, हाइट हमें निकालनी है तो हम क्या करेंगे, area is equal to two one five, ठीक है, ये है एरिया का फॉर्मूला लिखेंगे base into height is equal to two one five. Base हमें गिवन है forty three into height is equal to two one five. अब फोर्टी थ्री इधर मल्टीप्लाई में इधर जाएगा डिवाइड में, तो ये आ जाएगा h is equal to two one five divide by forty three. Forty three जो है वो प्राइम नंबर है, फोर्टी थ्री की टेबल में फाइव पे इसको कैंसिल कर लेते हैं। फोर्टी थ्री फाइव जा देखो कितना होता है, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, वन कैरी फाइव फोर जा ट्वेंटी और वन ट्वेंटी वन, पूरा पूरा आ रहा है ना, तो फोर्टी थ्री की टेबल में फाइव पे ये कैंसिल हो जाएगा, आंसर आ जाएगा फाइव मीटर। फिर नेक्स्ट है, इसमें बेस हमें निकालना है, हाइट और ये गिवन है, तो सेम वही formula, base into height is equal to seventy eight. Base जो है, सॉरी हाइट जो है वो है six is equal to seventy eight, six multiply में दूसरी तरफ जाएगा तो डिवाइड में, तो ये आ जाएगा seventy eight divide by six, cancel करेंगे तो थर्टीन मीटर हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट भी इसी तरह से थ्री एक्स टू एक्स, तो ये दोनों ही हमें निकालने हैं। अब थ्री एक्स टू एक्स <coughs> माफ़ कीजिए, थ्री एक्स और टू एक्स है, तो पहले एक्स की वैल्यू हमारी आएगी, जो आएगी उसको थ्री से और टू से मल्टीप्लाई हम कर देंगे। तो बेस इंटू हाइट होता है, तो base into height is equal to two one six. Base जो है वो कितना है थ्री एक्स, हाइट कितनी है two x is equal to two one six. Three two जा होता है six x square is equal to two one six. Six इधर मल्टीप्लाई में दूसरी तरफ जाएगा डिवाइड में एक्स स्क्वायर आ जाएगा two one six divide by six, cancel करते हैं सिक्स पे, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन, थ्री बच जाएगा थर्टी सिक्स, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स। तो हमारी जो वैल्यू आ गई है x square is equal to thirty six. Square दूसरी तरफ जाएगा तो स्क्वायर रूट थर्टी सिक्स का स्क्वायर रूट होता है सिक्स, तो एक्स की वैल्यू सिक्स आ गई, तो बेस कितना हो जाएगा b is equal to three multiply x, x की वैल्यू सिक्स तो एटीन हो जाएगा, और हाइट हो जाएगी two multiply six, two six जा ट्वेल्व, ठीक है, तो एटीन और ट्वेल्व हमारा मीटर में आंसर आ जाएगा। लास्ट क्वेश्चन में एरिया निकालना है तो बेस इंटू हाइट, तो बेस कितना है सिक्सटी इंटू थर्टी, तो ये आ जाएगा eighteen hundred metre sorry centimetre square, ठीक है। इस तरह से आपको इसको करना है। तो बेसिक जो इस पूरे चैप्टर का है वो है हमारे फॉर्मूलाज, हमें फॉर्मूलाज को अच्छी तरह से स्टडी करना है। अब जो है शेप के बीच में शेप है तो कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है बिल्कुल भी। फर्स्ट शेप में आप देखें दो शेप हैं, एक तो है parallelogram, पूरा का पूरा शेडेड है, तो हम parallelogram का एरिया निकालते हैं तो हमें एरिया पता चल जाता। अब एक्स्ट्रा काम क्या जोड़ दिया गया इसमें कि ये जो बीच वाला स्क्वायर है वो अनशेडेड है, तो इस एरिया को हमें माइनस करना पड़ेगा इसमें से। तो क्या करेंगे हम, इस शेप का हमें ऊपर लिखा हुआ ना एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन, तो हम यहाँ लिखेंगे area of Area of shaded portion is equal to area of parallelogram, area of parallelogram minus area of square, ठीक है। तो parallelogram का एरिया क्या होता है, बेस इंटू हाइट। बेस कितना है थर्टी, हाइट कितनी है ट्वेंटी, ट्वेंटी है ना, तो बेस और हाइट का हम यूज करेंगे बी इंटू एच, तो ये हो जाएगा thirty into twenty minus area of square. Square का एरिया होता है साइड इंटू साइड, साइड है इसकी फाइव मीटर, तो फाइव इंटू फाइव, तो टू थ्री जा सिक्स हंड्रेड ये आ गया, माइनस ट्वेंटी फाइव ये आ जाएगा, माइनस करेंगे तो five seventy five metre square जो है इसका आंसर आ गया। ऐसे ही नेक्स्ट वाले में आप देखें, जो बाहर वाली शेप है वो है Rectangle, है ना, Rectangle, अंदर जो है वो है इसका parallelogram. तो हमें सिर्फ parallelogram का एरिया चाहिए, तो क्या करेंगे हम, अगर हमें देखो हाइट तो जो Rectangle की ये ब्रेड्थ है वही इस parallelogram की हाइट है, क्योंकि दोनों के बीच की दूरी को ही हाइट कहा जाता है, और हाइट जो है वो है सेवन, तो इसमें हमें कुछ माइनस करने की जरूरत नहीं है। Height of area of shaded portion कितना आ जाएगा, area of shaded portion is equal to area of parallelogram, क्योंकि सिर्फ बीच वाला parallelogram ही शेडेड है। तो अगर हमने शेडेड पोर्शन का निकालना है तो एरिया ऑफ parallelogram है, माइनस करने की जरूरत नहीं है। तो हम क्या देखेंगे, देखो parallelogram का बेस सिर्फ इतना है, है ना, टोटल लेंथ है पच्चीस, पच्चीस में से इधर वाली पाँच को माइनस कर दो तो ये इसका बेस आ जाएगा। तो बेस इंटू हाइट हमें करना है। Parallelogram का बेस कितना है ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव नहीं है ट्वेंटी, क्योंकि पाँच तो इधर एक्स्ट्रा है, तो सिर्फ इधर वाला पोर्शन हमें लेना है ट्वेंटी इंटू हाइट है सेवन, तो कितना आ जाएगा वन फोर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा equilateral triangle. इसमें जो है इसका फॉर्मूला जो होता है वो होता है root three by four A square. A का मतलब होता है इसकी साइड जो है, साइड इसकी एट है इस बार, तो हम ए की जगह एट का यूज करेंगे, स्क्वायर का मतलब है दो बार इसको मल्टीप्लाई में लिख दीजिए, तो ये जो है बन जाएगा root three by four eight into eight. Four की टेबल में कैंसिल करते हैं, फोर टू जो एट, तो एट टू जो सिक्सटीन, तो आंसर आ जाएगा सिक्सटीन रूट थ्री। इतना भी आप लिख सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा इसको सॉल्व करना है तो रूट थ्री की वैल्यू आप निकाल सकते हैं, ये कुछ इस तरह से होती है वन पॉइंट सेवन थ्री आगे समथिंग होता है, तो यहीं तक ही इसकी वैल्यू ली जाती है। तो अगर आप इसका यूज करते हैं तो ये कुछ आ जाएगा आपका, अ, सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करके ट्वेंटी सेवन पॉइंट कुछ समथिंग आ जाएगा, ठीक है। अगर आप इसको इतना रखते हैं तो तब भी बिल्कुल सही है ये आंसर, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो फॉर्मूला आपने याद रख लेना है equilateral triangle के लिए root three A by four A square. वैसे जो नॉर्मल ट्रायंगल आएंगी जिसमें हमें हाइट गिवन होगी, ट्रायंगल की हाइट होती है ये वाली, उसमें आएगा one by two base into height या फिर base into height divide by two. इस फॉर्मूले का आपने यूज करना है जिसमें हमें हाइट गिवन होगी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा, यही आ गया है next question.
Find the area of right angle triangle. Right angle triangle होती है जिसमें एक एंगल 90 का हो, उसमें वही साइड उसकी हाइट होती है। तो टू लेग्स इसकी दे रखी है। अब राइट एंगल ट्रायंगल होती है इस तरह से, ये इसकी टू लेग्स होती हैं, इसको हाइपोटेनियस कहा जाता है, सबसे बड़ी जो हमारी साइड होती है ये। इसके बाद हमें जो है दो साइड, दो लेग्स गिवन है, वो है सेवन और एट। तो ये सेवन है, ये एट है, ये बेस है, ये हाइट है। बेस और हाइट गिवन हो तो इसका एरिया जो है वो कितना आएगा, एरिया आएगा base into height divide by two. तो हम यहाँ पे लिखेंगे base seven into height eight divide by two. Two की टेबल में कैंसिल करते हैं फोर, तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट मीटर स्क्वायर इसका आंसर है। नेक्स्ट है find the area of the triangle whose base and height are given. Base और हाइट गिवन है तो सिंपल हमारा फॉर्मूला हमें पता है। तो एरिया जो है वो कितना आ जाएगा, base into height divide by two. तो इसका बेस है एट इंटू हाइट है nine divide by two, cancel करेंगे फोर, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स मीटर स्क्वायर जो है इसका फर्स्ट वाले का आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट जो है उसमें बेस है थर्टी टू और हाइट कितनी है, एल्टीट्यूड और हाइट एक ही बात होती है, तो thirty two into twenty five divide by two, इसको कैंसिल करेंगे सिक्सटीन, सिक्सटीन की ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा फोर हंड्रेड, ठीक है, फोर हंड्रेड मीटर स्क्वायर। ऐसे ही नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें बेस है सिक्सटी एट और हाइट है थर्टी, तो इसको कैंसिल करते हैं, टू नीचे आता है, टू की टेबल पे कैंसिल करते हैं तो टू फिफ्टीन या थर्टी, फिफ्टीन की इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा one zero two zero centimetre square. फिर नेक्स्ट आता है हमारा एटीन्थ क्वेश्चन, एटीन्थ में, ओ सॉरी नाइनटीन्थ, एटीन हमने कर लिया है, नाइनटीन्थ है find the area of isosceles triangle whose base is eighteen. ये पूरा बेस एटीन है and one of its equal sides is fifteen centimetre square, और जो इक्वल साइड्स हैं वो पंद्रह सेंटीमीटर की हैं। तो इसमें देखो, इसमें हम एक काम कर सकते हैं, या तो पहले हाइट निकालें, ठीक है, अगर हमें हाइट पता चलती है तो हम इसका जो एरिया है वो निकाल सकते हैं base into height divide by two वाले फॉर्मूले से। तो हाइट निकालने के लिए यहाँ पर हमारे पास है राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है, राइट एंगल ट्रायंगल है तो इसमें हम जो हमारी पाइथागोरस थ्योरम होती है H square is equal to B square plus P square, इसका हम यूज कर सकते हैं यहाँ पर। तो एच होता है हाइपोटेनियस, वो हमें गिवन है फिफ्टीन, बेस जो है इसका नाइन है, इधर ये हाइट हम इसको एच मान के हाइट हम इसकी निकालेंगे। तो चलिए पहले हाइट निकालते हैं। तो फॉर्मूला है H square is equal to B square plus P square. तो एच की जगह हम रखेंगे फिफ्टीन का square is equal to base जो है वो है nine square plus H square हमें निकालना है, जिसको पी हमने परपेंडिकुलर और हाइट एक ही बात है। अब 15 का स्क्वायर होता है 225 इज इक्वल टू 9 का 81 प्लस एच स्क्वायर। अब 81 इधर माइनस में आएगा तो 225 minus 81 is equal to H square. 225 में से 85 को माइनस करते हैं तो ये मेरे ख्याल से आएगा, अ, 4 और 12 में से 8 4, 144। अब एच का स्क्वायर है, स्क्वायर इधर आएगा तो स्क्वायर रूट, तो ये हो जाएगा H is equal to square root 144 और 144 का स्क्वायर रूट होता है 12। तो इसका मतलब जो हमारी हाइट है वो है 12। तो अब हमें हाइट पता चल चुकी है, ये आपने कर लिया होगा नोट डाउन, इसको रब कर देते हैं। तो हाइट आ गई हमारी 12, बेस पूरा, क्योंकि हमें पूरे ट्रायंगल का एरिया निकालना है तो पूरा बेस है 18, तो हम यूज करेंगे formula base into height divide by 2। आगे आपने लिखा area is equal to base into height divide by 2। Base कितना है 18, हाइट निकाल दी हमने 12 डिवाइड बाय 2, तो टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन। <clears throat> अब हम इसकी मल्टीप्लाई कर देते हैं 12 और 9 की, तो ये आ जाएगा 108 सेंटीमीटर स्क्वायर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ, twentieth, find the area of equilateral triangle of side 20 metre. Equilateral triangle के एरिया का फॉर्मूला अभी मैंने आपको बताया था जस्ट, क्या होता है root three by two A square, ठीक है। तो आप इसको रूट <coughs> माफ कीजिए root three by four A square है तो साइड का स्क्वायर है ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी, फोर की टेबल में कैंसिल करते हैं, फोर फाइव जा ट्वेंटी, ट्वेंटी और फाइव की मल्टीप्लाई कितना होता है 100, तो ये आ जाएगा 100 रूट थ्री। इसके बाद जो 100 है और रूट थ्री है, रूट थ्री की वैल्यू आप चाहें तो 1.73 का यूज़ कर सकते हैं, 100 से मल्टीप्लाई होगा तो 173, आगे भी ये समथिंग होता है 2, आगे ऐसे चलती रहेगी ये वैल्यू, तो आप इसको इतना रखेंगे तब भी सही है, ठीक है, तो इसमें कोई गलती नहीं है। नेक्स्ट है 21 फर्स्ट, इसमें है the area of triangular region, area triangle का हमें दे रखा है परपेंडिकुलर फ्रॉम वन वर्टेक्स, इस तरह से हमारी ट्रायंगल है, यहाँ से हमें परपेंडिकुलर इसका दे रखा है 76 और एरिया हमें गिवन है, तो हमें इसका क्या निकालना है, इस साइड की लेंथ निकालनी है, तो इसको हम कहते हैं बेस। तो हमारा फॉर्मूला आता है base into height divide by two is equal to one two six nine two, ये हमें गिवन है। तो बेस जो है वो है बेस ही रखेंगे, हाइट जो है वो है 76 is equal to 1 two six nine two, divide by two था, कैंसिल करेंगे, टू थ्री जा सिक्स, टू एट जा सिक्सटीन। अब 38 इधर बी के साथ मल्टीप्लाई में है, दूसरी तरफ जाएगा तो डिवाइड में, तो बी इज इक्वल टू आ जाएगा 1 2 6 9 2 डिवाइड बाय 38। अब इसको हमें जो है वो कैंसिल करना है और कैंसिल करते ही हमारा आंसर हमें मिल जाएगा। पहले आप 2 पे कर सकते हैं इसको कैंसिल, टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, टू पे करेंगे टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, फिर ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व। अब नाइनटीन की टेबल पे ये कैंसिल हो जाएगा, तो पूरा हमारा जो आंसर आएगा नाइनटीन थ्री जा फिफ्टी थ्री और फोर, तो ये आ जाएगा थ्री थर्टी फोर मीटर। ठीक है, तो बेस आ गया हमारा three thirty four metre. Next question है <coughs> twenty second, the area of triangular region with base is find its height. तो अब की बार सेम क्वेश्चन हमें बेस गिवन है, हाइट हमें निकालनी है। तो बेस हमारा जो है वो है थर्टी टू, एरिया हमें गिवन है, तो हम वही फॉर्मूला यूज करेंगे, base into height divide by two is equal to two eighty eight centimetre square. अब बेस हमें गिवन है तो thirty two into height divide by two is equal to two eighty eight. Two की टेबल में कैंसिल करेंगे सिक्सटीन, सिक्सटीन जो है इधर एच के साथ मल्टीप्लाई में है, दूसरी तरफ जाएगा तो डिवाइड में एच इज इक्वल टू आ जाएगा two eighty eight divide by sixteen. अब इसको हम कैंसिल कर सकते हैं, चाहे तो आप सिक्सटीन की टेबल पे डायरेक्ट कैंसिल कर दें इसको, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, सिक्सटीन एट जा, तो ये हमारा आंसर हमें देगा एटीन सेंटीमीटर। ठीक है, लास्ट है हमारा twenty third, the base and corresponding altitude of a parallelogram. तो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा ध्यान से करना है इसको आपने। एक तो हमें बेस दे रखा है and corresponding altitude of parallelogram ten and twelve centimetre. Parallelogram इस तरह से होता है, तो हमें गिवन क्या है, बेस एंड कॉरस्पॉन्डिंग एल्टीट्यूड। तो ये बेस अगर टेन है तो ये एल्टीट्यूड इसका ट्वेल्व है। फिर हमें गिवन है इफ अदर एल्टीट्यूड, दूसरी जो हाइट है ये जो है एट सेंटीमीटर है, तो इसका बेस जो है वो कितना होगा अदर पैरेलल साइड, तो ये हमें निकालनी है। एक्स इसको मान लेते हैं, तो ये हमें फाइंड आउट करना है, या फिर इसको बी मान लेते हैं, बी। ठीक है, तो इसको कैसे निकालेंगे हम, सबसे पहले तो हमारा जो एरिया होगा वो दोनों, देखो एरिया होता है बेस इंटू हाइट। अब आप चाहे फर्स्ट वाले बेस से निकालें या सेकंड वाले से, तो हम यहाँ पे लिखेंगे बी वन एच वन, ये हो जाएगा बेस वन, ये इसकी height one, is equal to B two H two. अब ये बराबर होते हैं, क्यों? क्योंकि बेस और हाइट किसी को भी मल्टीप्लाई करो एरिया तो सेम ही आएगा, क्योंकि शेप तो सेम है। तो इस फॉर्मूले का हमें यहाँ पे यूज करना है। तो कैसे करेंगे, B one into H one is equal to B two into H two. अब बी वन और एच वन कितने हैं, ट्वेल्व और टेन, तो ten into twelve is equal to B two, दूसरा बेस हमें निकालना है, उसको हमने बी मान रखा है, एच टू कितना है एट। अब एट इधर मल्टीप्लाई में इधर जाएगा तो डिवाइड में, तो ये आ जाएगा ten into twelve divide by eight is equal to B.
फोर की टेबल में कैंसिल करते हैं, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फिर टू की टेबल में फाइव, तो आंसर आ गया हमारा फिफ्टीन सेंटीमीटर। तो प्यारे बच्चों, इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट करवाया है आपकी एक्सरसाइज 15A को। अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और कमेंट में अपनी राय जरूर दें आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, ताकि हम इंस्पायर होकर और भी अच्छे अच्छे वीडियोस आपके लिए लाते रहें। Thank you.